तुम्हारे शहेर का मुझा तुम्हारे शहेर का मुझा बड़ा सुहान लगे मैं एक शाम चुरा लू अगर बुरा न लगे तुम्हारे शहेर का मुझा बड़ा सुहान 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 लगे मैं एक शाम चुरा लू अगर बुरा न लगे तुम्हारे बस में अगर हो तो बूल जाओ मुझे तुम्हें बुलाने में शायद मुझे जमान लगे जी मैं महमुद सेन फयास इस वक्त हम अपने अबाईगाओं अक्चमल और अपना महला जो है मंगबूर के बिलकुल मद्द मुकाबिल बेटकर आपके लिए ये वीडियो बना रहा है और आप देख सकते हैं मेरा महला हमारा महला महला महला- मंगबूर और इसी महले में मैंने जनम लिया है पहले छोटी सी बस्ती थी नाव गरूं पर मुच्टमिल ये महला था और आज तक्रिबन पच्ची से तीस गरूं पर मुच्टमिल महला हो गया है और पहले बिलकुल ये नीचे जो है सिर्फ नाव गरूं पर मुच्टमिल ये महला ये छोटा ही था एज आप देखे उपर नए तरज तर्द यह पर नए मकान बनाए गए हैं और आबादियां फैल चुकी है और आप फुट देख सकते हैं और उपर आप हमारा अलाका अक्चमल देख सकते हैं जो कि अक्चमल अलाके के हम भी एक महला है हमारा महला भी अक्चमल अलाका से बिलाओं करते हैं आप खुद देख सकते हैं और ये महला तकरिबान कारगिल टाउन से तीन किलमेटर की दूरी पर वाका है पहले हम यहां से बजार जो है पेदल जाते थे जब हम छोटे थे लेकिन आज गाड़ियों की सुहलियत है और यहां हर जगे से सड़क निकाली गई है आप खुद देख सकते हैं कितने सड़कें यहां से निकाली गई हैं और यह बड़ी सड़क जो है यह बाइपास यानि के बाइपास है और यहां से थ्रू होकर फिर इस तरफ गाड़ियां मोड़ते हैं और लेह कोमी शाहरा के साथ मिल जाता है रास्ता दुनिया की सितम याद ना अपनी ही वफायाद अब मुझको नहीं कुछ भी महबत के सिवायाद क्या जाने ते क्या होगे अरभाव जुनों को मरने के अदा याद ना जीने के अदा याद दोस्तो आज सोचा की अपने अलाके के एक तस्वीर आप लों के तक पहुंचा दूँ और यहां तक में पहुंचा और अपने अलाके अप्चमल का कुछ अप्चमल की कुछ तस्वीरें जो है आप तक पहुंचा रहा हूँ जो उस्ताजू हो तो सफर खत्म कहा होता है यो तो हर मोट पे मन्जिल का गुमा होता है दोस्तों फिलाल इतना ही इन्शानला दूसरी जगह आप से फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए खुदा आफिस